नमस्कार दोस्तों, मैं स्वप्निल। आज 25 नवंबर 2022 गुजरात में धनिये की बुआई में 160 प्रतिशत से भी अधिक का उछाल आया है। बात करेंगे इसी विषय पर। गुजरात देश में मोटे धनिये का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है। राज्य कृषि विभाग द्वारा जारी किए गए आंकड़ों पर विश्वास किया जाए तो एक वर्ष पूर्व की तुलना में इस बार अभी तक गुजरात में धनिये की बुआई में 160 प्रतिशत से भी अधिक का उछाल आ चुका है। इसका प्रमुख कारण ये माना जा रहा है कि किसानों को जीरे की बजाय धनिये की बुआई से ज्यादा उम्मीदें हैं। गुजरात कृषि विभाग के नवीनतम आंकड़ों के अनुसार वर्तमान सीजन की अभी तक की अवधि में राज्य में धनिये की कुल पिचानवे हजार छह सौ हेक्टेयर में बिजाई हो चुकी है। पिछले सीजन की आलोच्य अवधि में इस प्रमुख किराना जीन्स की पैंतीस हजार पाँच सौ हेक्टेयर में बिजाई हुई थी। इससे ये पता चलता है कि इस बार अभी तक गुजरात में धनिये की नई बिजाई में साठ हजार सौ हेक्टेयर या एक सौ उनहत्तर दशमलव दो नौ प्रतिशत का भारी भरकम उछाल आ चुका है। धनिये की बुआई में आए इस उछाल का प्रमुख कारण ये बताया जा रहा है कि राज्य में जीरे की हाल ही बोई गई फसल के अंकुरण में दिक्कत आने के कारण धनिया किसानों की पसंदीदा फसल बनती जा रही है। बहरहाल सौराष्ट्र गुजरात का सबसे बड़ा धनिया उत्पादक क्षेत्र है। इसलिए सबसे पहले इसी क्षेत्र की बात करते हैं। राज्य कृषि विभाग के नवीनतम आंकड़ों के अनुसार वर्तमान सीजन की अभी तक की अवधि में सौराष्ट्र में धनिये की कुल चौरानवे हजार आठ सौ हेक्टेयर में बुआई हो चुकी है। पिछले सीजन की समीक्षागत अवधि में क्षेत्र में इसकी चौंतीस हजार छह सौ हेक्टेयर में बुआई हुई। स्पष्ट है कि इस बार अभी तक सौराष्ट्र में धनिये की बुआई में साठ हजार दो सौ हेक्टेयर या एक सौ तिहत्तर दशमलव नौ आठ प्रतिशत का भारी भरकम उछाल आया है। राज्य कृषि विभाग के इन आंकड़ों को ध्यान से देखने पर पता चलता है कि मध्य गुजरात में भी धनिये की बुआई में भारी उछाल की स्थिति बनी हुई है। इन आंकड़ों पर यदि विश्वास किया जाए तो मध्य गुजरात में चालू सीजन की अभी तक की अवधि में 200 हेक्टेयर में धनिया की बुआई हो चुकी है। एक साल पहले की समान अवधि में क्षेत्र में इस प्रमुख किराना जीन्स की बिजाई शुरू होना नहीं हो पाई थी। गुजरात के अन्य सभी उत्पादक क्षेत्रों में धनिये की बुआई में कमी की स्थिति बनी हुई है। राज्य कृषि विभाग के नवीनतम आंकड़ों के अनुसार चालू सीजन की अभी तक की अवधि में कच्छ में 500 हेक्टेयर में धनिया बोया जा चुका है। बीते सीजन की आलोच्य अवधि में क्षेत्र में इस प्रमुख किराना जीन्स की 600 हेक्टेयर में बुआई हुई थी। इससे ये पता चलता है कि कच्छ में इस बार अभी तक धनिये की बुआई में 100 हेक्टेयर या सोलह दशमलव छह छह प्रतिशत की कमी की स्थिति बनी हुई है। उत्तरी गुजरात की स्थिति भी ऐसी बनी हुई है। राज्य कृषि विभाग के नवीनतम आंकड़ों में बताया गया है कि वर्तमान सीजन की अभी तक की अवधि में उत्तरी गुजरात में धनिये की केवल 100 हेक्टेयर में ही बिजाई हुई है। पिछले सीजन की समीक्षागत अवधि में इस प्रमुख किराना जीन्स की 200 हेक्टेयर में बिजाई हो चुकी थी। स्पष्ट है कि इस बार अभी तक उत्तरी गुजरात में धनिये की बुआई में 50 प्रतिशत की उल्लेखनीय गिरावट की स्थिति बनी हुई है। व्यापारियों और जानकार विशेषज्ञों का कहना है कि चूंकि गुजरात में फिलहाल विधानसभा चुनाव का जोर शोर से प्रचार चल रहा है, इसलिए कृषि मंत्रालय समेत अधिकतर सरकारी कर्मचारी और अधिकारी चुनाव की तैयारियों में व्यस्त हैं। इसकी वजह से राज्य में धनिये समेत अन्य मौसमी फसलों की संभावित बुआई के आंकड़ों का संग्रहण समुचित तरीके से नहीं हो पा रहा है। बुआई की सही स्थिति चुनाव के बाद आने वाले आंकड़ों से ही साफ होने का अनुमान है।
दोस्तों, Ajayastromoneyguru देश का पहला एस्ट्रो फाइनेंशियल डिजिटल चैनल है जो बयालीस कमोडिटीज और पांच मार्केट पर लगातार अपडेट विश्लेषण देता है। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। किसी भी अग्रिम विशेष रिपोर्ट के लिए आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। संपर्क करने के लिए नंबर आपकी स्क्रीन पर दिए हुए हैं।